गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज का जो पहला एडिटोरियल दिया गया द हिंदू का, उसका हेडिंग है a welcome spike on India's COVID nineteen vaccination record. तो इंडिया ने अभी एक रिकॉर्ड सेट किया है कोविड नाइन्टीन की जो टीकाकरण वैक्सीनेशन चल रहा है उसके रिगार्डिंग। अभी हमें हमने एक क्या किया है, रिकॉर्ड सेट किया है सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन करने का। तो ये सारी बातें कही गई हैं किस तरह से भी, मतलब ये सेटिस्फेक्शन वाली बात तो है थोड़ी सी, बट इसी में संतुष्टि नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमारी जो जनसंख्या है वो काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा है। तो हमें अभी और इसमें काम करना होगा। जो टीका इनोकुलेशन का जो प्रोसेस है उसको और उसमें और ज़्यादा से तेज़ी लानी होगी। तो कुछ एक राज्यों, हमारे जो राज्य हैं उनकी बात भी की गई है कि किस तरह से राज्य भी जो वैक्सीनेशन जो किस तरह से वो मतलब बढ़ोतरी कर रहा है, वो भी सारे राज्यों की बात की गई है, दो तीन राज्यों की ज़्यादा बात की गई है किस तरह से वहाँ पे जो इनोकुलेशन जो प्रोसेस है, टीकाकरण है, किस तरह से तेज़ी से काम कर रहा है, तेज़ी से बढ़ रहा है। तो पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, ज़रूर करके इसको पढ़िएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं वोकैबुलरी की। आज का जो पहला वर्ड है वो है इनोकुलेशन। इनोकुलेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इनोकुलेशन का मतलब होता है बीमारी से बचाव के लिए टीका लगाना, टीकाकरण करना, उसे बोला जाएगा इनोकुलेशन। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन चल रहा है, that is called inoculation. Taking a vaccine as a precaution against contracting a disease, that is called inoculation. Synonyms आप देख लीजिए, वैक्सीनेशन, इम्यूनाइजेशन, इंजेक्शन और शॉट। वैक्सीनेशन, इम्यूनाइजेशन, इंजेक्शन और शॉट। एंटोनिम्स है साइदिंग, इग्नोरेंस, इग्नोरेंस, इन्फेक्शन और मिस्टेक। साइदिंग, इग्नोरेंस, इन्फेक्शन और मिस्टेक। एग्जाम्पल देख लीजिए, the threat of a third wave and new variants make speedy complete inoculation a priority. ये मैंने एडिटोरियल से ही एग्जांपल लिया है आपके लिए कि थर्ड वेव के चलते, मतलब थर्ड वेव भी आने की संभावना है और कोविड के लगातार जो है नए वेरिएंट आ रहे हैं, तो ये ज़रूरी हो चुका है कि हम जो इनोकुलेशन जो प्रोसेस है, टीकाकरण का जो कार्य है वो ज़्यादा जल्दी से करें और प्रायोरिटी पे उसको किया जाए। अगला हमारा शब्द है डिजर्नेबल। डिजर्नेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डिजर्नेबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जिसमें समझने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, प्रत्यक्ष तौर पे होना, साफ तौर पे होना, समझने योग्य होना, उसे बोला जाएगा discernible. If something is discernible, you can see it और recognise that it exists, that is called discernible. Synonyms आप देख लीजिए, evident, visible, perceptible, observable. Evident, visible, perceptible और ऑब्जर्वेबल। एंटोनिम्स है इनडिस्टिंक्ट, इनविजिबल, अननोटिसेबल और अनरिकॉग्नाइजेबल।
इनडिस्टिंक्ट, इनविजिबल, अननोटिसेबल और अनरिकॉग्नाइजेबल, इसके एंटोनिम्स हैं डिजर्नेबल वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए, far away the outline of the island is just discernible, कि बहुत दूर से भी जो आइलैंड की, टापू की जो आउटलाइन है वो देखी जा सकती थी, नोटिस की जा सकती थी साफ तौर पे। अगला हमारा शब्द है मॉर्टेलिटी। मॉर्टेलिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मॉर्टेलिटी का मतलब होता है किसी एक जगह पर लोगों के मरने की संख्या, मरने वालों की संख्या या मृत्यु दर से, उसे बोला जाएगा mortality. The mortality in a particular place और situation is the number of people who die, that is called mortality. Synonyms आप देख लीजिए, डेथ, फैटेलिटी, डाइंग और ह्यूमैनिटी। डेथ, फैटेलिटी, डाइंग और ह्यूमैनिटी। एंटोनिम्स है इमॉर्टेलिटी, लाइफ, बर्थ और इटर्निटी। इमॉर्टेलिटी, लाइफ, बर्थ और इटर्निटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, the nation's infant mortality rate has reached a record low, कि जो देश की है इन्फेंट मॉर्टेलिटी जो रेट है, इन्फेंट होते हैं बच्चे, जो नवजात शिशु, जो नवजात शिशु की मृत्यु दर में है वो क्या है, ये रिकॉर्ड उसमें कमी आई है, कमी दर्ज की गई है। अगला हमारा शब्द है लेगर्ड। लेगर्ड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। लेगर्ड का मतलब होता है मंद होना, सुस्ती होना किसी चीज में, मतलब मंदी होना या ढीले से कोई काम होना। कोई व्यक्ति की बात हम कर सकते हैं, ऐसा व्यक्ति जो कि निस्तेज हो, आलसी हो, बहुत ढीला ढाला हो, तो उसे बोला जाएगा लेगर्ड। मतलब सुस्त, मतलब धीरे धीरे चीज कुछ, कोई किसी चीज का, किसी प्रक्रिया का होना, उसे बोला जाएगा laggard. If you describe a country, company or product as laggard, you mean that it is not performing as well as its competitors. That is called laggard. Synonyms आप देख लीजिए, dawdler, dilatory, loafer और slow. Dawdler, dilatory, loafer और slow. Antonyms है fast, quick, rapid और prompt. इसके एंटोनिम्स है लैगर्ड वर्ड के। एग्जांपल देख लीजिए, the laggard on the scientific activities Canada, मतलब ये कनाडा की बात की गई है कि उसमें वहाँ भी जो साइंटिफिक जो गतिविधियां है, वैज्ञानिक जो गतिविधियां है उसमें क्या है वो मतलब धीरे धीरे चल रही है वो गतिविधियां, आराम से धीरे धीरे। अगला हमारा शब्द है प्लॉजिबल। प्लॉजिबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्लॉजिबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि एक्सेप्ट की जा सके, स्वीकार करने योग्य हो, मुमकिन हो, हमें लग रहा है कि ये फिजिबिलिटी बनती है या तर्क संगत होना चीज का मतलब वो तर्क संगत हो, उसे बोला जाएगा plausible. An explanation or statement that is plausible seems likely to be true or valid. That is called plausible. Synonyms आप देख लीजिए, believable, reasonable, credible और possible. Believable, reasonable, credible, possible. Antonyms है unlikely, unbelievable, inconceivable और doubtful. Unlikely, unbelievable, inconceivable और डाउटफुल, इसके एंटोनिम्स है प्लॉजिबल वर्ड के। एग्जांपल देख लीजिए, a more plausible explanation would seem to be that people are fed up with the administration की स्वीकार करने, काफी काफी हद तक स्वीकार करने वाली बात ये भी है कि जो लोग हैं वो फेड अप हो चुके हैं, मतलब बोर हो चुके हैं किससे, एडमिनिस्ट्रेशन से, न्याय मतलब जो शासन व्यवस्था है उससे क्या हो चुके हैं, फेड अप हो चुके हैं, फेड अप हो चुके हैं।
अगला हमारा शब्द है क्वाड्रुपल्ड। क्वाड्रुपल्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। क्वाड्रुपल्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का चार गुना होना, फोर टाइम्स, चार गुना बढ़ जाना किसी चीज़ में, चार गुना बढ़ोतरी हो जाना, उसे बोला जाएगा quadrupled. If someone quadruples an amount और if it quadruples it become four times bigger, that is called quadrupled. Synonyms आप देख लीजिए, फोर फोल्ड, क्वाड, फोर टाइम और फैक्टर। एंटोनिम्स है सिंगल और डिक्रीज। एग्जाम्पल देख लीजिए, China seeks to quadruple its income in twenty years, कि चाइना ने ये लक्ष्य रखा है, ये, ये वो चाहता है चाइना कि उसकी जो ट्वेंटी ईयर आने वाले बीस साल में उसकी इनकम आय जो है वो क्या हो जाए, चार गुनी हो जाए। यहाँ से हमारा दूसरा एडिटोरियल शुरू हो रहा है। दूसरा एडिटोरियल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी ये काफ़ी चर्चा में रहता रहा था ये विषय, जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, व्हाट्सएप है, तो सरकार इनके इनके लिए कुछ एक जो नीतियाँ बना रही है उसके रिगार्डिंग काफ़ी बहुत टॉपिक बोल सकते हैं आप रहा था अभी ये। और ये फिर से बात आई है सरकार अब जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे आपका फ्लिपकार्ट है, हमारा अमेजोन है, तो इसके रिगार्डिंग भी कुछ एक रूल्स और रेगुलेशंस लेके आ रही है सरकार। तो इसके बारे में दिया गया है पूरा एडिटोरियल, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है ये क्योंकि हमसे जुड़ा है, कंज्यूमर से जुड़ा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर करके इसको पढ़िएगा। परंतु कहीं नेगेटिविटी की बात भी की गई है कि किस तरह से यदि सरकार चाहेगी कि वो ज़्यादा रूल थोपने की कोशिश करेगी तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ सकता है। तो काफ़ी हद तक ये बातें कही गई हैं, आप पढ़ लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। हेडिंग है इसका policy creep on e commerce and over regulation risk. पहला वर्ड है इसका क्रीप। क्रीप वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। क्रीप का मतलब होता है धीरे धीरे से आगे बढ़ना, रेंगते हुए हम बोल सकते हैं, धीरे धीरे से आगे बढ़ना या इतना मतलब चुपचाप चलना कि किसी को पता ही ना चले कि कोई चल रहा है, कोई आ रहा है, कि हमें कोई देख ना सके, हम इस तरह से चल रहे हैं। To move forward slowly that is called creep. Synonyms आप देख लीजिए, क्रॉल, स्टील, स्लिंक और स्नीक। क्रॉल, स्टील, स्लिंक और स्नीक। एंटोनिम्स है बोल्ट, डैश, स्प्रिंट और एंजल। एग्जाम्पल देख लीजिए, the traffic was only creeping along, कि जो ट्रैफिक है वो कैसा चल रहा है, धीरे धीरे से मूव कर रहा है, रेंगते हुए आराम आराम से ट्रैफिक हो रहा है, मूव हो रहा है। अगला हमारा शब्द है रिटार्डिंग। रिटार्डिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है, न्यू वर्ड है, नोट कर लीजिएगा। रिटार्डिंग का मतलब होता है किसी भी तरह की प्रोग्रेस में अड़ंगा बनना, किसी का प्रगति रोकना, किसी की गति या गति को कम कर देना, स्पीड को कम कर देना, धीमा कर देना, उसे बोला जाएगा retarding. If something retards a process or the development of something, it makes it happen more slowly. That is called retarding. Synonyms आप देख लीजिए, delay, postpone, delaying, decelerate. Accelerate का उल्टा decelerate, मतलब delay, postpone, delaying और decelerate. Antonyms देख लीजिए, accomplishing, achieving, begetting और breeding.
एग्जाम्पल देख लीजिए, this drug will retard your heart rate, की जो ये दवाई है ये तुम्हारा जो हार्ट बीट है, हार्ट रेट है, इसमें क्या होगा, इसमें वो धीमा कर देगा ये दवाई। अगला हमारा शब्द है इंटेंट। इंटेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंटेंट का मतलब होता है किसी भी काम को करने का इरादा होना, या हमारा बोलने का क्या मतलब है, अभिप्राय या अभिलाषा, या इतना ध्यान मग्न होना कि हमें पता ही नहीं लगे कि हम क्या कर, मतलब कुछ हो रहा है, हम इतने किसी चीज़ में ध्यान ध्यान लीन है। That is called intent. If you are intent on doing something, you are eager and determined to do it. That is called intent. Synonyms आप देख लीजिए, intention, purpose, design और goal. Antonyms है resolute, accident, luck और un-, unorganized. इसके antonyms है intent word के। एग्जाम्पल देख लीजिए, she was so intent upon her work that she didn't hear me come in, कि वो इतनी मशगूल थी अपने काम को करने में, इतनी ध्यान लीन थी, ध्यान मग्न थी कि उसे इसकी आहट ही नहीं सुनाई दी कि मैं अंदर भी मैंने एंटर किया तो उसकी आवाज़ उसको सुनाई नहीं दी, इतनी वो ध्यान में मग्न थी अपने काम को करने में। अगला हमारा शब्द है प्रोटेक्टेड। प्रोटेक्टेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रोटेक्टेड का मतलब होता है ऐसी कोई क्रियाविधि, ऐसा कोई काम जो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चले, उसको बोला जाएगा प्रोटेक्टेड। लंबे समय तक चलने वाला, दीर्घकालीन, that is called protected. Relatively long, long in duration और टेडियसली प्रोटेक्टेड। सिनोनिम्स आप देख लीजिए, लेंदी, प्रोलॉन्ग्ड, एक्सटेंडेड और लॉन्ग। एंटोनिम्स है फास्ट, अब्रप्ट, फ्लीटिंग और लिटिल। एंड एग्जांपल देख लीजिए, the court case was so protracted that one of the जजेस डाइड ऑफ ओल्ड एज, कि जो कोर्ट का केस था वो इतनी लंबी अवधि तक चला कि एक जज उसमें जो वृद्ध थे, एक जज उनकी मृत्यु ही हो गई। इतना मतलब इतना लंबा केस चला, उसकी सुनाई से पहले ही क्या हो गया, जो जजों की एक जूरी थी उनमें से एक जज की एक जज की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। अगला हमारा शब्द है हाक। हाक वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। हाक का मतलब होता है किसी किसी को बड़े ध्यान से सुनना, उसको अटेंशन दे के सुनना, उसे बोला जाता है हार्क। टू लिसन और pay attention, that is called hark. Synonyms आप देख लीजिए, लिसन, हेयर, अटेंड और पे अटेंशन। एंटोनिम्स है इग्नोर, डिक्लेम, एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट, एक्सपेशियस, एक्सपेटिश और एक्सपाउंड। एग्जाम्पल देख लीजिए, just hark at the cough of yours, के अपने जो कफ है मतलब खांसी है उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से आप सुने कि फील करें उस चीज़ को। एक्सपेशिएट, माफ़ कीजिएगा, माफ़ी चाहता हूँ, एक्सपेशिएट है ये, कई बार स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, माफ़ी चाहता हूँ। एक्सपेशिएट है ये, एक्सपेशिएट। अगला हमारा शब्द है एम्बिग्विटी। एम्बिग्विटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एम्बिग्विटी का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो जो कि बिल्कुल दुविधा से भरी हो, दुविधापूर्ण हो, ऐसी कोई बात जिसका एक से अधिक अर्थ निकाला जा सके, अस्पष्टता होना किसी चीज के प्रति या संदिग्धता होना, उसे बोला जाएगा ambiguity. If you say that there is ambiguity in something, you mean that it is unclear or confusing or it can be understood in more than one way. That is called ambiguity. Synonyms आप देख लीजिए, uncertainty, equivocation, vagueness और obscurity.
अनसर्टेनिटी, इक्विवोकेशन, वेगनेस और ऑब्स्क्योरिटी इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है क्लैरिटी, सर्टेनिटी, अनएम्बिग्विटी और क्लियरनेस। क्लैरिटी, सर्टेनिटी, अनएम्बिग्विटी और क्लियर, क्लियरनेस इसके एंटोनिम्स हैं एम्बिग्विटी वर्ड के। एग्जांपल देख लीजिए, there is considerable ambiguity about what this part of the agreement actually means, कि इस, जो कोई एग्रीमेंट है, कोई समझौता है, मतलब ध्यान देने की बात है। देयर इज अ कंसिडरेबल, मतलब उसमें अस्पष्टता है, जो, अ, समझौते, किसी समझौते की, किसी एग्रीमेंट की बात हो रही है उस, और उस एग्रीमेंट के भी एक पार्ट की बात हो रही है कि ये मतलब देखने, देखने योग्य है कि वो थोड़ा सा अस्पष्ट सा है, क्लैरिटी उसमें नहीं है। अगला हमारा शब्द है हिदर्टो। हिदर्टो यहाँ पे, अ, एडवर्ब की तरह यूज हुआ है और ये हिदर्टो वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है। हिदर्टो, हिदर्टो का मतलब होता है हम कुछ बात करें, मतलब अब तक क्या हो चुका है, अब तक का मतलब स्टिल येट, इस कंटेक्स्ट में इसका यूज होता है हिदर्टो वर्ड का। You use hitherto to indicate that something was true up until the time you are talking about, although it may no longer be the case. That is called hitherto. Synonyms आप देख लीजिए, so for, so far, previously, date और as yet. So far, previously, date और as yet इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है करंटली, रिसेंटली, बबलिंग और नो लॉन्गर, इसके एंटोनिम्स है हिदर्टो वर्ड के। एग्जाम्पल देख लीजिए कि Europe needs to join forces on a scale hitherto unseen, कि यूरोप को चाहिए मतलब बड़े पैमाने पे अपनी सेना में जो है वृद्धि करनी पड़ेगी जो अब तक उसने नहीं की है, अब तक नहीं देखी गई है ऐसी वृद्धि, ऐसी ज्वाइनिंग उनको आर्म्ड फोर्सेस में करनी होगी, किसको, यूरोप को। तो ये हमारा आज का द, अंतिम शब्द था अपना hitherto, the Hindu editorial vocabulary का। तो यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपको लगता है कि वीडियो शेयर करने लायक है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। तो आज के वोकैबुलरी में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.